दोस्तों, विकास इकोटेक लिमिटेड जो केमिकल सेक्टर की एक कंपनी है और इसके बिजनेस ओवरव्यू की जानकारी मैंने ऑलरेडी आपके साथ एक्सचेंज की हुई है। इस कंपनी के तरफ से आ रहे हैं दो खास अपडेट्स। पहला है क्वार्टरली रिजल्ट्स का, जिसकी ओवरव्यू की इंफॉर्मेशन मैं आपके साथ इसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के माध्यम से एक्सचेंज करूंगा। दूसरा जो अपडेट है वो मैं RESULTS OVERVIEW के बाद आपके साथ शेयर करूंगा और उसके बाद आपको ये डिसाइड करना है कि उस अपडेट में कंपनी के लिए कितने ज़्यादा फायदे छुपे हुए दिख रहे हैं। तो आप बने रहिए मेरे साथ, शुरू करते हैं, आइए मिलकर सीखते हैं। तो दोस्तों, अक्टूबर उन्नीस ट्वेंटी ट्वेंटी टू का ये डॉक्यूमेंट है। यहाँ पर आप क्लियरली देख पा रहे हो कंपनी का नाम है विकास इको। कंपनी का जो B S E script code है वो है five three zero nine six one, ये इनका एन एस ई सिंबल है। Subject outcome of board meeting held on October nineteen twenty twenty two. अब पूरी रिपोर्ट वर्ड बाय वर्ड आपको पढ़नी है तो मैं मेरे Telegram Group में आपके साथ शेयर कर दूंगा, वहां से आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। ये एक इशारा है कि हमारा जो Telegram Group है उसे आप जरूर ज्वाइन करें। हमारे Telegram Group को ज्वाइन करना बिल्कुल भी फ्री है, किसी भी प्रकार की चार्जेस हम नहीं लेते हैं। यहाँ पर जो की नंबर्स है, की जो फाइंडिंग्स है, वो मैं आपके साथ एक्सचेंज करूंगा कि मेरी ऑब्जर्वेशन क्या कहती है। तो उसके लिए हम यहाँ पर नीचे स्क्रॉल कर देते हैं और डायरेक्टली जंप करते हैं नंबर्स वाले सेक्शन में। अब यहाँ पर आप हेडर्स देख पा रहे हो, ये है तीस सितंबर दो हज़ार बाईस, ये वाला मैं रेफर कर रहा हूँ, और तीस जून दो हज़ार बाईस और ये तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस। इसका मतलब क्या होता है दोस्तों कि सितंबर दो हज़ार इक्कीस के मुकाबले ये सितंबर दो हज़ार बाईस कैसा रहा और ये क्वार्टर जो है सितंबर वाला अगस्त के मुकाबले कैसा रहा। आप यहाँ पर देख पा रहे हो इनकी जो इनकम है, टोटल जो आय है, उन्होंने जो रिपोर्ट की हुई है वो एक सौ चौंतीस करोड़ के आसपास की की हुई है। ये जो भी नंबर्स है ना दोस्तों, ये लैक्स में है। यहाँ पर आप ऊपर डॉक्यूमेंट में भी देख पाओगे, यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया हुआ है कि ये जो भी अमाउंट इन्होंने डाला हुआ है ये लैक्स में है, ठीक है। तो ये एक सौ चौंतीस करोड़ के आसपास की इनकी टोटल इनकम है। तो ये इनकम जो है दोस्तों वो बड़ी है। अगर हम पिछले क्वार्टर को देखें तो ये एट नाइन वन थ्री का फिगर आप देख पा रहे हो, इस समय ये thirteen thousand four ninety three lakhs की है। और अगर हम इसी को पिछले साल के इसी क्वार्टर के साथ कंपेयर करें तो भी आप देख पा रहे हो लगभग दुगना यहाँ पर जंप आ चुका है। ये आप देख पा रहे हो seven thousand five twenty two और यहाँ पर है thirteen thousand four ninety three, almost double के आसपास है। पंद्रह हजार अगर होता तो एग्जैक्टली डबल होता, लेकिन उसके आसपास है। उसी तरह अगर हम यहाँ पर इनके टोटल प्रॉफिट की बात करें तो आप यहाँ पर देख पा रहे हो ये जो प्रॉफिट एंड लॉस कंपनी ने रिपोर्ट किया हुआ है करीबन साढ़े तीन करोड़ के आसपास का, और वहीं पर पिछले क्वार्टर ये डेढ़ करोड़ के आसपास का था। तो यहाँ पर तो दुगने से भी ज़्यादा का जंप हमें दिख रहा है। और अगर हम पिछले साल के इसी क्वार्टर के नंबर्स को देखें तो ये करीबन छियासठ लाख रुपए के आसपास था। तो ये एक बहुत ही बड़ी पॉजिटिव सिंबल है दोस्तों, जो मुझे लगती है कि कंपनी का जो प्रॉफिट है उसकी जो ग्रोथ रेट है वो काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हुई है। लेकिन हम ये भी देखते हैं ना कि इन्होंने प्रॉफिट कहाँ से कमाया है, कौन से वर्टिकल से कमाया है। तो मैं यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन कर देता हूँ इसी डॉक्यूमेंट को, और यहाँ पर इन्होंने ये डिटेल्स भी दी हुई है। जैसे कि यहाँ पर इनका जो मेन धंधा है, मेन बिजनेस है केमिकल और पॉलीमर्स का, यहाँ से सबसे बड़ी कंट्रीब्यूशन हुई है, आप देख पा रहे हो। और उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग डिवीजन से मामूली सत्ताईस लाख रुपए की कंट्रीब्यूशन हुई है। और ऐसा भी नहीं कि कोई अदर इनकम इन्होंने ऐड कर दिया, अदर इनकम का भी यहाँ पर आप कॉलम देख पा रहे हो, यहाँ पर भी कोई बड़ा वेरिएशन नहीं दिख रहा है। इस एक क्वार्टर में था थोड़ा सा, यहाँ पर था थोड़ा सा अदर इनकम का जो नंबर था, अब यहाँ पर वो कम हुआ है। मतलब कंपनी के कोर बिजनेस से ही जो आय है, जो इनकम है, उसमें ग्रोथ रिपोर्ट हुई है, जिसका मतलब सीधा सा है कि कंपनी का जो कोर बिजनेस है वो कहीं ना कहीं काफी ज्यादा डिमांडिंग है और यहाँ पर कंपनी उसमें काफी अच्छा करते आ रही है। अब इसी के साथ एक और अपडेट भी कंपनी ने रिलीज किया है, जहां कंपनी डेवलप करेगी एक स्पेशल तरीके के कोटिंग्स जिससे कोरोजन से बचा जा सके। अब कोरोजन क्या होता है दोस्तों, यानी कि जंग लगने से बचा जा सके। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है अगर आप देखोगे हमारे पूरे इंडस्ट्री में, हमारे घर में भी आपको दिखेगी बहुत सारी ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जहां पर जंग लग जाती है। तो यहाँ पर कंपनी ने एक कोलैबोरेशन किया है ग्लोबल कॉन्ग्लोमरेट्स के साथ, ताकि वो इस टेक्नोलॉजी को डेवलप कर सके, प्रोड्यूस भी कर सके। अब इसकी डिटेल्स भी हम क्विकली देख लेते हैं। ये भी देखिए एकदम रिसेंट है, बीस अक्टूबर की न्यूज़ है दोस्तों। यहाँ पर कंपनी क्या कह रही है, कंपनी कह रही है कि ये जो कोलैबोरेशन इन्होंने किया है ना, ये जंग की प्रोटेक्शन के लिए किया है, खास करके जहां पर मरीन एटमॉस्फेयर रहता है वहीं तो सबसे ज्यादा जंग लगती है। जो भी लोग समुद्री एरियाज के नजदीक रहते हैं उनके प्रोडक्ट्स में, जैसे कि घर की ग्रिल्स हो गई या तो व्हीकल्स हो गए, बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो हम बाहर खुले छोड़ देते हैं, झूला हो गया तो उनकी जो रेलिंग्स होती है उसमें जंग लग जाती है। तो इस तरीके का केमिकल अगर ये बनाएगी तो ना केवल ये सारी चीज़ें बल्कि और भी इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स भी होते हैं, इंडस्ट्रियल मशीनरी भी होती है, वहां पर भी ये केमिकल कहीं ना कहीं यूज में आ सकता है। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट इनके ही तरह से यहाँ पर मेंशन भी की गई है, epoxy coatings can be used for prevention of corrosion of iron in saline water conditions. तो फोकस क्या है कि जो सलीन वाटर कंडीशंस में आयरन रहता है या उसके आसपास रहता है तो वहां पर उस आयरन को कोरोजन से बचाया जा सके। और कैसे ये बनाएंगे, देखिए ये smart intelligent coatings using nano calcium carbonate blended in conjugated polymer matrix for corrosion protection.
and a process of preparation thereof. तो इन्होंने अपने प्रोसेस की ब्रीफ इंफॉर्मेशन भी यहाँ पर दी हुई है और ये मानते हैं कि ये एकमात्र ऐसा सॉल्यूशन है जिससे जंग लगने से आयरन को बचाया भी जा सकता है। यहाँ पर इनकी जो in house R and D team है ना दोस्तों, उन्होंने new powder and liquid formulation design किया है ताकि ये सुपीरियर कोरोजन प्रोटेक्शन प्रोवाइड करा सके। और कौन से सेक्टर को ये लोग टारगेट कर रहे हैं दोस्तों, यहाँ पर आप पढ़ सकते हो। ऑटोमोटिव सेक्टर हो गया, पेंट इंडस्ट्री हो गई, ये सारी जो इंडस्ट्रीज हैं इस पर्टिकुलर एक्सरसाइज से बेनिफिट इन इंडस्ट्रीज का ज़्यादा होने वाला है। और ये दोनों इंडस्ट्रीज जो है यानी कि ऑटोमोटिव और पेंट, सदाबहार इंडस्ट्रीज है, चाहे रिसेशन हो चाहे कुछ भी हो, ये इंडस्ट्रीज हमेशा चलती है, इनमें कामकाज हमेशा होता रहता है। तो कहीं ना कहीं इनके जो ग्राहक है अगर वो इस इंडस्ट्री से है तो ये कंपनी भी हमेशा उनके साथ बिजनेस कंटिन्यूटी को मेंटेन कर पाएगी, जिस माध्यम से कंपनी कहीं ना कहीं लंबी अवधि में अच्छी सेल्स जनरेट कर सकती है और अच्छी सेल्स जनरेट का मतलब होता है अच्छे प्रॉफिट भी कंपनी बना सकती है। तो ये दो इन्फॉर्मेशन ऐसी थी जो मेरे अटेंशन में आई, मुझे लगा कि आपके साथ इसे एक्सचेंज करना चाहिए और मेरे इस छोटे से प्रयास के माध्यम से मैंने आपके साथ ये इन्फॉर्मेशन एक्सचेंज भी कर दी। अगर आपको ये प्रयास पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें। पर्सनल फाइनेंस से रिलेटेड वीडियोस देखना अगर आपको पसंद है तो मेरे इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी करें और हमारे Telegram Group को ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो इसी के साथ करते हैं कंक्लूड आज के इस इंफॉर्मेटिव वीडियो को यहीं पर। जल्द मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ किसी और दूसरे वीडियो में। तब तक अपने हेल्थ का और वेल्थ का जरूर अच्छे से ख्याल रखिएगा।